आज किस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको अमेजिंग बंडरफुल रेनो फैक्ट्स फैक्ट नमबर वन क्या आपको पता है कि AK-47 राइफल जो है वो पूरी दुनिया की अकेली ऐसी राइफल है जो किसी भी वातावरन में काम कर सकती है मतलब पानी हो रेथ हो या मिठी हो कहीं पे भी उसको ले जाओगे तो उसको बस लोड करना है और वो काम कर जाएगी और ये दुनिया की इकलोती ऐसी राइफल है और ये मतलब अमेजिंग से राइफल है और इसलिए ये हर किसी बंडे को नहीं दी जाती है आर्मी में भी ये हर किसी को नहीं दी जाती है ये स nemagtगा न्मबर टूह, आप लोग ने बहुत सारे देखी होंगे लेकिन एक बेल सेजी नाम्धा एक नसल का अतुरा होता है मतलब उस नसल में बहुत सारे जई होते हैं तो उस नसल के लेकिन हो जाते हैं बहुत सारे लोग रक्षदान कर देते हैं उसको ब्लैंट डोनेशन कर देते हैं ताकि उसकी जान बटाई जा सके लेकिन कि आपको बता है कि रखतान करने से किसी की जान तो बचाई जाती है लेकिन रखतान करने वालों का भी फायता होता है इसमें जैसे कि कई बिमारिया होती हैं कैंसर होई या फिर दिल के भी बहुत सारी बिमारिया जैसे इसी बहुत सारी बिमारिया ब्लड डोनेशन करने से ही ठीक हो जाती है यह एक बढ़िया सा फैक्ट है तो हमें ब्लड डोनेट करना चाहिए फैक्ट नमबर फॉर जब भी आप किसी वैक्टी से मिलते हो और उससे पूछते हो कि आप कैसे हो मतलब हाव आर यू तो अक्सर लोग यही कहते हैं आई एम फाइन लेकिन साइंटिफिक फैक्ट में यह पाया गया उन विसर्टिस में साइंटिस्ट ने पता लगाया कि दुन इम फाइन ही ज़्यादातर जवाब देता है और इसलिए यह पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा बोला जाने वाला जूट माना जाता है फैक्ट नमबर फाइफ क्या आपको पता है कि टाइटैनिक जहाज होता था एक जो की टूब गया था पानी में यह तो सभी को पता है लेकिन उसको बनाने में उस समय 35 करोड 70 लाख रुपए लगे थे जब कि उसके उपर तो फिल्म बनाई हुई है टाइटैनिक उसको आप लोग जरूर देख लेना उस फिल्म को बनाने के लिए 1000 करोड रुपए से भी जादा लागत आई थी मतलब उसमें इतने रुपए लगे थे मतलब उस जहाज को बनाने में सिर्फ 35 करोड 70 लाख लगे और उस फिल्म को बनाने के लिए 1000 करोड लगे तो आप सोचों कि उतने रुपए में इतनी जहाज बनाई जा सकती थी एक गजब फैक्ट है आज कि इस वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो अत्त इसी और वीडियो में तब तक के लिए हमारी शॉर्ट वीडियो और लॉंग वीडियो भी आप हमारी चैनल पर देख सकते हैं थैंक्यू एवरिवन